नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागते कृष्णा एज्यू के सन यूटूब चैनल पे दोस्तों इस चैनल पे हम आपको इंटरनेट एंडरोइट कॉम्पिटर के प्रोग्राम के बारे में जानकरी देते हैं दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सबक्राइब नहीं क्या हो तो प्लीज सबक्राइब किजिए सबक्राइब करना बिल्कुल आसान और फ्री है जिहां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना है हमारा चैनल सब्क्राइब करना बिल्खुल फिरी है आपको अपने इमेल एकाउट में लॉग In होने के बाद हमारी यूटूब चैनल पे डी कलर वाला सब्क्राइब बटन दबाना है दोस्तो हमारा चैनल सब्क्राइब करने से आप घर बेटे ही मुफ्ट में आपको इंटरनेट, एंड्रोइट, कॉंपिटर के प्रोग्राम, टैली, ERP9, फोटोशॉप, कॉरल रू, पेज मेकर, MS Office 2010 की सारी जानकारी मुफ्ट में मिल जाएगी तो दोस्तो अभी ही सब्क्राइब किजिए और दोस्तो आपने हमारा चैनल पहले से सब्क्राइब कर दिया हूँ, तो दोस्तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तो दोस्तो आईए हम आगे सिखते हैं दियर फ्रेंड्स हम आपको आज इंसर्ट में बुक मार्स कमांड के बारे में बताएंगे जैसे हमने एक फाइल यहाँ पर ओपन की हुई है, इसमें से हम कुछ टेक्स को सेलेक्ट करेंगे बुक मार का यूज हम इसलिए करते हैं, जब हमारी कोई भी इंपोटेंट फाइल हो या उस फाइल के अंदर कोई इंपोटेंट अपना मैटर हो, उसको हम सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट करके और हम यहाँ से बुक मार कमांड्स में जाएंगे यहां हम कोई भी file name देखकर उसको add कर देगे add करने के बाद हम यहां से file को close करेंगे और close पर click करते ही एक dialogue box यहां पर open होगा उस पर हम save commands पर click करेंगे save पर click करके हम वापस हमारा word document open करेंगे open करने के बाद हम file menu में जाएंगे और हमारी file को open करेंगे जिस file में से हमने text को select करके bookmark में save किया था अब हम उस topic को देखना चाते हैं जिसको हमने bookmark में save किया तो हम यहां से insert commands में bookmark select करेंगे और जो नाम से हमने file save की थी उसको हम select करेंगे select करके यहां से go to command पर click करेंगे क्लिक करते ही आप देखेंगे कि वह है टेक्स आपको हाइलाइट करके दिखा देगा जिसको आपने सेव किया था इस तरह से हमारे कोई भी मॉस्ट टॉपिक्स को हम बुक मार्क में सेव कर सकते हैं इससे हमें हमारी फाइल को डूरने में हेल्प मिलेगी इसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर हेडर एंड फूटर हेडर का यूज हम हमारी फाइल को फाइल के उपर हेडिंग देने के लिए यूज करते हैं जैसे हम यहाँ लेंगे हेडर हेडर पर क्लिक करेंगे तो एक विंडो ओपन होगी जिसमें आपको कई तरह की style यहाँ पर दिखाई देगी हम headers में जो भी style लेना चाहते हैं उस पर click करेंगे जैसे हमने यहाँ पर लिया type the document title इस पर click करेंगे और हमारी file का जो title है हम यहाँ पर add कर देंगे जैसे हमने लिखा computer project file इसके बाद हम इस पर वो सब तरह की formatting दे सकते हैं जो हमने पहले सीखी थी इसको select करेंगे select करके हम यहाँ से right click करेंगे तो इसी पर आपकी एक mini toolbar open होगी जिसमें आपको bold italic underline के apply कर सकते हैं और size को भी बढ़ा सकते हैं हम text के color change करना चाहें तो वो भी यहाँ से कर सकते हैं next हम इसमें लेंगे footer footer पे click करके हम हमारे page के down में footer में कुछ भी लिख सकते हैं हमको जो भी style यहाँ से अच्छी लगती है हम यहाँ से select करेंगे और footer में जैसे हम हमारी company का address टाइप कर देंगे company की timing वगरा है, diet है हम सब यहाँ पर insert कर सकते हैं type text पे click करके जैसे हम लिखेंगे आपर company का address पालिवाल market गुमानपुरा कोटा और यहाँ से हम page number एड timing जो भी हम add करना चाहें वो add कर सकते हैं इसके बार हम हमारी text की size बढ़ा सकते हैं right click करके mini toolbar में से bold कर सकते हैं यह सब करने के बार हम यहाँ से इसको close header and footer करेंगे तो हमको यहाँ पर हमारी heading और footer में यह topic दिखाए देगा जो आपने लिखा जब हम इसका print out देखेंगे file menu में जाके print पे लेकर तो हमें इस तरह से हमारी file का print out दिखाए देगा तो हम इससे एक letter page यहां पर तयार कर सकते हैं अगर हमें इनको वापस remove करना है तो हम वापस insert commands में जाके header लेंगे header में से हम यहां से remove header करेंगे footer में जाके remove footer next लेंगे हम page number हम जैसे हमारी file पर continue work करते हैं तो हमारी page number हम यहां से apply कर सकते हैं page number पे click करेंगे आपको कई options यहां पर दिये हुए है top of page, bottom of page, page margins, current positions तो हम इनमें कहां पर भी हमारे page number को apply कर सकते हैं जैसे हमें top में चाहिए तो top of page लेंगे तो आप में भी आपको कई तरह की यहाँ पर स्टेल्स दी हुई है कि आप सेंटर में लेना चाते हैं या आप लेप्ट में लेना चाते हैं राइट में जैसे हमें यहाँ पर सेंटर में लेना है तो हम यहाँ पर सेंटर पर क्लिक करेंगे तो हमारी page numbering आपको page के center में दिखाई देगी उसके बाद हम close and and footer करेंगे continuum जैसे enter press करेंगे यहां से keyboard से तो हमें हमारे हर page पे page numbering दिखाई देगी तो page number on करने के बाद हमारी हर page पे numbering automatically add होती जाएगी इसको वापस से हमें remove करना है तो हम page number पे जाएगे यहां से लेंगे remove page number text box next topic लेंगे हम text box text box का use हम किसी भी matter को text box के अंदर लिखने के लिए use करते हैं जैसे हम text box पे click करेंगे तो हमें कुछ already यहां पर defaults बनाए हुए दिखाई दे रहे हैं हम इन में से लेना चाहें तो हम यहां से भी इनको use कर सकते हैं अगर हम हमारे according कोई भी text box बनाना चाहते हैं तो draw text box पे जाएंगे और यहां से text box draw करेंगे अब उसके अंदर हम कोई भी matter या topic को add कर सकते हैं head करने के बार इसके top में आप इसकी property को देख रहे हैं यहां पर text box पे इस property को आप apply कर सकते हैं format के अंदर जो दिखाई दे रहा है आपको जैसे मैंने आपको पिछली बार clip art pictures में यह सारी चीजों को बताया था तो उसी तरीके से आप text box पर भी इनको apply करके देख सकते हैं जैसे हम color fill कर देंगे यहां से हम इस तरह की shadow effect भी दे सकते हैं reflections वगर apply कर सकते हैं इस तरह से हम कई तरह की steps यहां से इसको apply कर सकते हैं next हम लेंगे inserts में quick parts quick parts के लिए हम यहां पर click करेंगे click करने के बाल हम इसमें लेंगे filled filled के अंदर हम लेंगे formula और formula के अंदर हम यहां पर किसी भी तरह की formula को editing कर सकते हैं जैसे हम किसी भी numbering को plus करना चाहते हैं हमने जैसे यहां लिखा 5000 plus 5,000 then okay करेंगे okay करते ही हम यहां पर calculations की दिखाई देगी इसी तरह से हम और भी यहां पर multiply कर सकते हैं formula में जाकर जैसे हमें into करना है 5000 को तो into का sign लेंगे यहां से into लगा कर हम कितने से into करना चाहते हैं जिसे हमें 50 से into करना है लिख कर okay कर देंगे तो यहां पर आपको multiply में संख्या दिखाई देगी next इसके बाद हम देखेंगे word art word art भी हमारे text पर किसी भी तरह की style को apply करने के लिए use किया जाता है जैसे हम यहां से text को लेंगे text लेने के बाद हम यहां type करेंगे जैसे हम कुछ भी यहां पर type कर देंगे जैसे हमने यहां लिखा sort को यहां लिखने के बाद हम यहां पर property में से format में से इस पर किसी भी प्रकार की formatting apply कर सकते हैं जो पिछली बार मैंने आपको बताया इसी तरह से हम word art की style पर भी apply कर सकते हैं जैसे हमने आप bevel effect दिया colors जो भी आपको चाहिए change कर सकते हैं यहां से align text में जाके आप top, middle, bottom इनको change कर सकते हैं bring forward, send backward, wrap text इन सबका यहां पर pictures की तरह ही use कर सकते हैं next हम लेंगे drop cap हम आपको यह next अगले topic में बताएंगे धन्यवाद दोस्तों आपको हमारा यह video पसंद आया हो तो please इसे अपने दोस्तों के साथ share करे, subscribe करे और like करे, अगर आपको कुछ जान करें चाहिए तो please comment करे, thank you for watching